नमस्कार, वीरेंद्र भाई, आपने ये जो फ़ोटो भेजा है, इसको देखने के बाद जो बेसिक चीज़ें समझ में आने जैसी है, आपको भी सारे लोगों को समझने की आवश्यकता है कि यहाँ से जो प्लांट के ऊपर जो स्ट्रेस बना है, यानी जो एनवायरनमेंट का स्ट्रेस है, इसको बोलते हैं अबायोटिक स्ट्रेस। जो स्ट्रेस बना हुआ है, इसकी वजह से प्लांट में पूरी तरह से ग्रोथ जो है रिटायर्ड हो चुकी है। पत्ते सब पत, पतले हो चुके हैं। इसकी वजह से पूरे बिना ठंड हवा के भी इस पत्ते फटने का प्रॉब्लम ज़्यादा है। फिर पूरी ग्रोथ रिटायर्ड हो चुकी है क्योंकि पत्ते में मिनिमम प्लांट में जितना भी न्यूट्रिशन की आवश्यकता है उतना भी प्लांट ज़मीन से न्यूट्रिशन अपटेक नहीं कर पा रहा है। उसमें बहुत सारे रीज़न होते हैं। एक पानी की मात्रा जो हमें दिखती है कि पानी की मात्रा काफ़ी कम है, ये यहाँ पे जो पानी की मात्रा है ये वो काफ़ी कम है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि पानी के साथ साथ न्यूट्रिशन मैनेजमेंट का जो सिस्टम है, जैसे गर्मी के दिन जो बढ़ते हैं तो इसमें क्या होता है कि ज़मीन में पानी को पकड़ना यानी पानी को बरकरार रखना प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता है। इसकी वजह से ज़मीन क्या होती है कि हल्की वाली जो ज़मीनें हैं ये पानी को छोड़ देती है और फ्लशिंग करती है। इसकी वजह से ज़मीन की ऊपरी ऊपर के लेयर में तीन से चार इंच के दायरे में जड़ों का पूरा डेवलपमेंट होता है और ज़मीन में पानी की मात्रा, ज़मीन में पानी की मात्रा काफ़ी नीचे उतर जाती है। तो उसकी वजह से क्या होता है कि प्लांट के जड़ों की जो अनाज लेने की जो कक्षा है उसमें पूरी तरह से राइजोस्फीयर की डेवलपमेंट होती नहीं है। ये दो सबसे बड़ी चीज़ें हैं। इसको देखने के बाद अभी हमें समझने वाली बात जो समझ में आती है कि इसको करना क्या है फिर। तो इसको पहले, सबसे पहले क्या करना है कि इसको पहले एसिड ट्रीटमेंट करो। एसिड ट्रीटमेंट से क्या होगा कि ऊपर वाली जो मिट्टी की परत है वो सॉफ्ट हो जाएगी और पानी वहाँ पे होल्डिंग बढ़ना चालू हो जाएगा। दूसरी चीज़ क्या करना है कि हर एक दिन के बाद, हर एक दिन के बाद, एक दिन छोड़ के एक दिन खाद की जो मात्रा है उसको थोड़ी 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 मात्रा में डिवाइड करके देना है, क्योंकि अभी बड़ी मात्रा देंगे और पानी के साथ वो निचले हिस्से में चली जाएगी तो वो प्लांट ले नहीं पाएगा। तो इसको हमें ये काम करना है, एक दिन पानी, प्लेन पानी, एक दिन खाद के साथ पानी, एक दिन पानी, एक दिन खाद के साथ पानी। तो करना क्या है अभी इस सिचुएशन में, पहले प्लांट को न्यूट्रिशन अपटेक की के लिए तैयार करना है। तो इसके लिए क्या करना है, प्लांट के ऊपर से एक स्प्रे देना है जिससे कि बायोटिक स्ट्रेस जो अनाज न मिलने की वजह से बना हुआ है, प्लांट छोटे मोटे हो चुके हैं, पत्ते पतले हो चुके हैं, इससे वो राहत मिलेगी। तो एक से दो स्प्रे की आवश्यकता रहेगी जिससे उसको रेडी फीड मिलेगा। जैसे हम बीमार गिरते हैं और हमारी बॉडी की न्यूट्रिशन बनाने की प्रोसेस यानी न्यूट्रिशन रिच प्रोसेस जो है वो बंद हो जाती है, साथ ही बॉडी स्ट्रेस में चली जाती है। तो उस वक्त में हम क्या करते हैं कि आईवी लगाते हैं, रेडी फीड देते हैं। तो इसके वजह से क्या होता है कि बॉडी रिकवर जल्दी होती है और रिस्पॉन्स करती है। तो ऐसे ही हमें भी क्या करना है, प्लांट में इसको रेडी फीड स्प्रे से देना है जिससे कि बॉडी जल्दी रिकवर हो जाए। तो स्प्रे के लिए 200 लीटर पानी में तेरह चालीस तेरह यानी थर्टीन फोर्टी थर्टीन जो ग्रेड है उसको 200 लीटर पानी में डालना है दो के जी साथ ही न्यूट्रीपोल एफ एफ उसको डालना है 500 सौ एम इसमें डालना है आपको रेडी फ़ीड में प्रोमीन 200 लीटर पानी में 500 सौ एम मैग्नीशियम सल्फेट 400 ग्राम और इसमें आधा ग्राम चिलेटेड जिंक, मैंने 100 ग्राम चिलेटेड जिंक, इसके साथ आपको स्ट्रेस रिलीज़ के लिए कैप 500 ग्राम डालना है। इसका घोल बना के दो स्प्रे अगर हम लगाए तो काफ़ी मात्रा में आपको चेंजेस मिलेंगे। ड्रिप से, इसी साथ ड्रिप से भी प्लांट को एक दिन छोड़ के फॉस्फेरिक एसिड 200 ml 200 ml लेना है। साथ ही उसमें चौबीस चौबीस ज़ीरो तीन के जी दो के जी मैग्नीशियम सल्फेट 500 ग्राम और इसमें आपको न्यूट्रीसिल 200 ml और ज़ीरो ज़ीरो पचास पाँच, एक के जी इस हिसाब से एक दिन छोड़ के एक दिन ये मात्रा पाँच छः छः दिन तक, यानी छः बार दस से पंद्रह दिन के दरमियान में इसको पूरा करें तो इससे रूट सर्कल भी डेवलप होगा और पूरी तरह से वापस वाड़ी डेवलप हो जाएगी। धन्यवाद।